तो आज LCM और HCF की ये सेकंड वीडियो है। इसमें हम कुछ और प्रश्न देखते हैं, बहुत बढ़िया वाले क्वेश्चन और उसका सॉल्यूशन भी बहुत बढ़िया वाला होगा। तो देखते हैं प्रश्न। यहाँ पर 20, 35 और 84, इसका HCF बताना है आपको। क्या बताना है? HCF। तो एक तरीका तो HCF निकालने का ये है इसका, और एक तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, तो आप समझना, ये वाला तरीका तो हम यूज़ करेंगे नहीं। इसका HCF कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले हम देखेंगे कि दो संख्याओं का अंतर देख लेते हैं पहले। तो इन दो संख्याओं का अंतर देखा कितना आया, 15। क्या 15 से डिवाइड हो रहा है क्या? ये नहीं हो रहा है। फिर हम देखेंगे इसका फैक्टर, देखो आप किसका फैक्टर, इसका, तो इसका फैक्टर कित, कितने हो रहा है, सबसे पहला 5 हो रहा है। 5 से डिवाइड 84 होते हैं क्या? नहीं। फिर क्या है, 3 है, 3 से डिवाइड 20 होता है क्या? नहीं होता है। फिर क्या है, 1, 1 से डिवाइड सब है क्या? बिल्कुल, 1 से डिवाइड तो हर एक होता है। तो इसका HCF क्या हो गया, 1 आपका आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर दूसरा देखो आप, मैं ऑप्शन भी दूंगा क्वेश्चन के बाद में अभी, उससे और आपको आसानी होगी निकालने के लिए। जैसे कि मैं आपको दे रहा हूँ एक क्वेश्चन 30, 50 और 70 और 120, इसका आपको निकालना है, HCF निकालना है। तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ अंतर, इसका अंतर कितना निकला, 20। तो 20 निकला, क्या 20 से 30 डिवाइड होता है क्या? नहीं। तो 20 का फैक्टर पहला क्या है, 10, पहला 15 है, क्या है, 15 है पहला। तो क्या 15 से 30 डिवाइड हो जाता है, लेकिन 15 से डिवाइड 50 होता है क्या? नहीं। फिर उसके बाद मैं करूँगा 10, 10 से डिवाइड क्या सभी हो रहे हैं क्या? हो रहा है, क्योंकि इसका HCF क्या आ गया फिर 10, तो HCF क्या हो गया इसका 10 हो गया। अब आप HCF निकालना इस प्रकार से सीख गए हो। तो जब HCF निकालना सीख गए हो तो मैं आपको दे रहा हूँ अब क्वेश्चन और उसके साथ में ऑप्शन भी। अब जैसे कि आपको एग्जाम में देखने को क्या मिलेगा, एक क्वेश्चन मिलेगा देखने को और उसके चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे और आपको इसका HCF निकालना है। तो जब ऑप्शन आपको दिए हों तो सबसे पहले तो हमें क्या निकालना है, HCF देखना है या फिर LCM देखना है, कुछ भी देखना है। तो सबसे पहले ऑप्शन पे वर्क करते हैं। तो एक काम करते हैं, हम बात कर लेते हैं कि 42, 63 और 140 HCF बताना है। तो HCF होता है सबसे बड़ा नंबर। तो सबसे पहले तो देख लेते हैं कि चौदह से बयालीस तो डिवाइड होता है, लेकिन चौदह से तिरसठ डिवाइड नहीं होता है, अर्थात कि चौदह ऑप्शन ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद में नौ से डिवाइड करने के लिए डिजिट सम क्या लगाना पड़ेगा, नौ लगाना पड़ेगा। तो चार और दो छः, ये डिजिट सम नौ नहीं हो रहा, छः हुआ, इसलिए ये भी डिवाइड नहीं होगा। अब इक्कीस से देख लो आप, इक्कीस दून बयालीस, इक्कीस तिया तिरसठ, लेकिन इक्कीस के पाड़े में एक सौ चालीस नहीं आता, अर्थात बचा कौन सा ऑप्शन, सात ऑप्शन बचा, वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये तो हमने ऑप्शन से देखा है, अब हम देखते हैं कि हमारे कॉन्सेप्ट से। तो सबसे पहले इनमें सबसे कम अंतर दिख रहा है मुझे, तो यही देख लो। तो इसमें सबसे कम अंतर है क्या है, इक्कीस है। क्या है, इक्कीस। या तो हमारा आंसर इक्कीस ही हो जाए या इक्कीस का कोई फैक्टर हो जाएगा। तो इक्कीस दूना बयालीस हो रहा है, इक्कीस से तिरसठ हो रहा है, लेकिन इक्कीस से एक सौ चालीस नहीं जा रहा है, अर्थात इक्कीस आंसर नहीं होगा। अब इसका फैक्टर देखो तो सबसे बड़ा फैक्टर क्या होगा, सात होगा। क्या होगा, सात। अब उसके बाद में देखते हैं हम एक तीन होगा, सात तीन एक, तो लेकिन सात को पहले देखेंगे, सात छः बयालीस, जब इक्कीस से ये भी डिवाइड हुआ, ये भी डिवाइड हुआ, लेकिन ये नहीं हुआ, इसको देख लेते हैं, सात से डिवाइड ये हो रहा है, अर्थात इसने सबसे बड़े नंबर ने इसको डिवाइड कर दिया, अर्थात सात ही आपका क्या हो गया, HCF हो गया। तो इस तरीके से भी हमें बड़े से बड़े क्वेश्चन को देखकर, मतलब बड़े से बड़े क्वेश्चन को भी बहुत आसानी से हम इसको सोल्व कर सकते हैं और ऑप्शन से भी हम इसको सोल्व कर सकते हैं। अब ये दो क्वेश्चन आपके बोर्ड पर लिखे हुए हैं, इसको सोल्व करते हैं हम। तो छत्तीस चौरासी का HCF बताना है। तो सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं वही जो मैंने तरीका बताया है आपको, छत्तीस और चौरासी को देखो, छत्तीस और चौरासी को देखो तो इसका जो डिफरेंस आया वो कितना आया है, तो आप देखोगे कितना आएगा यहाँ पर, तो चौदह इधर के और चौबीस यहाँ पर चौंतीस इधर के, तो चौंतीस और चौदह कितने हो गए, अड़तीस। कितने हो गए, चौंतीस और चौदह अड़तालीस होंगे। कितने, अड़तालीस होंगे। कितने होंगे, अड़तालीस। तो इसका अंतर कितना आ गया, अड़तालीस। अब या तो अड़तालीस ही आपका आंसर हो जाए, लेकिन अड़तालीस से भाई छत्तीस जाता नहीं है, तो एक काम करते हैं इसका छोटा फैक्टर देखते हैं। चौबीस देखो आप, चौबीस से छत्तीस नहीं जा रहा है। उसके बाद में क्या देखोगे आप, सोलह देखोगे, सोलह के बाद क्या कौन सा फैक्टर है, सॉरी चौबीस के बाद सोलह फैक्टर है, सोलह से छत्तीस नहीं जाता है। उसके बाद में कौन सा फैक्टर है, उसके बाद आप देखोगे बारह, क्या है, बारह, बारह से छत्तीस जाता है, जा रहा है, बारह से चौरासी जाता है, जाता है, बारह तीन छत्तीस और बारह सता की चौरासी, अर्थात इसका HCF क्या हो जाएगा, बारह। मैं इसका मैं इसका आपको और भी तरीका बताऊंगा बहुत अच्छे वाले, लेकिन उसके लिए आपको डिविजिबिलिटी रूल अर्थात विभाज्यता का नियम आपको पढ़ना होगा।
उससे अगर आपको उसने उस कॉन्सेप्ट को आपने समझ लिया तो समझ लेना कि ये क्वेश्चन आपके बहुत जल्दी से सॉल्व हो जाएंगे। अर्थात छत्तीस और चौरासी का HCF कितना आया, बारह, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे देख लेते हैं ये नीचे वाले क्वेश्चन को, बयालीस, सत्तर, अंठानवे और एक सौ छब्बीस का HCF देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो देखते हैं किसका, बयालीस का, बयालीस और सत्तर, बयालीस और सत्तर, इन दोनों में अंतर देखते हैं। तो अंतर आया तीस, अट्ठाईस का, कितने का आया, अट्ठाईस का आया। या तो आपका आंसर अट्ठाईस हो जाएगा, लेकिन अट्ठाईस से बयालीस जाते नहीं है, तो अट्ठाईस का छोटा फैक्टर देखो चौदह, दो से कैंसिल आउट किया मैंने ये चौदह, तो चौदह तिया बयालीस, चौदह पंच छिहत्तर, चौदह सत्तर अंठानवे, और चौदह कैसे कितनी बार जाता है, नौ बार, चौदह नौ की एक सौ छब्बीस भी होते, अर्थात चौदह ने इस सबको डिवाइड कर दिया। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, चौथे नंबर का ऑप्शन राइट हो जाएगा। अब देखते हैं भिन्नों वाले HCF देखते हैं। HCF और lcm दोनों निकालने पड़ते हैं इसके लिए। देखो आपको क्या दिया है यहाँ पर, HCF दिया है, तो आपको ये ध्यान होना चाहिए जो यहाँ देगा वो ऊपर की संख्या का निकलेगा। तो HCF दिया तो ऊपर की संख्या का HCF निकलेगा और नीचे की संख्या का LCM निकलेगा। लेकिन अगर यहाँ पर आपको क्या दे दिया हो, LCM दे दिया हो, तो ऊपर की संख्या का क्या निकलेगा, LCM, और नीचे की संख्या का क्या निकलेगा, HCF निकलेगा। तो जो आपको दिया हो वो तो निकलेगा ऊपर वाला, और बचा क्या, दूसरा वाला। तो HCF दिया तो HCF निकलेगा ऊपर वाला, बचा क्या, LCM, तो LCM नीचे वाला निकल जाएगा। तो हम देख लेते हैं कि ऊपर वाले के लिए क्या निकालेंगे, HCF निकालेंगे। तो भैया ये इसमें एक भी मौजूद है, अर्थात ऊपर का जो HCF आएगा वो कितना आएगा, एक आएगा। अब LCM की बात कर लेते हैं, LCM की बात कर लेते हैं। तो आप देखो ध्यानपूर्वक LCM कैसे निकालेंगे, दो चार छः आठ दस का। क्या आप देखो कि दस में दो जा, दो का भाग जाता है क्या, तो इसका मतलब दो को नहीं लेंगे। आठ में दो का भाग जा, चार का भाग जाता है क्या, तो इसको भी नहीं लेंगे। अब आप ध्यान से समझना, इस दस में दो का भाग जाता है तो इसके दो निकाल दो, लेकिन क्या निकालोगे, दो, दो निकालोगे तो बचेगा क्या, दो से भाग दो तो इसको दो चुके आठ। अब इस चार में भी दो मौजूद है, दो इससे निकाल दो, बचेंगे क्या, तीन। तो अब हमारी संख्या बची है तीन इंटू चार इंटू दस, तो दस चुके चालीस और चालीस दिया एक सौ बीस, तो एक सौ बीस LCM निकल गया। तो अब हम लिखेंगे HCF ऊपर का और LCM नीचे का, अर्थात एक, एक बटे में एक सौ बीस आपका आंसर हो जाएगा। एक बटे में एक सौ बीस ये राइट आंसर हो जाएगा।
अब ये तो हो गई हमारी इस तरीके की बात कि इस तरीके से हमें करना है, लेकिन जब कभी भी हमें ऑप्शन में दिया हो और ऑप्शन दिए हो तो ऑप्शन को किस प्रकार से देखेंगे। तो सबसे पहले HCF दिया तो ऊपर की संख्या क्या क्या निकलेगा, HCF निकलेगा, नीचे की संख्या क्या क्या निकलेगा, LCM निकलेगा। तो आप देखो कि ऊपर की संख्या में एक मौजूद है तो HCF तो एक होना ही है, तो इसमें एक है क्या, नहीं है, बाकी सब में क्या है, एक एक है। अब ध्यान से समझना बात को, LCM में क्या होता है, इसमें इसका भी भाग गया होगा, इसका भी गया होगा, इसका भी गया होगा, इसका भी गया होगा, इसका भी गया होगा। अब यहाँ पर दो है, अब LCM क्या इतना छोटा हो सकता है क्या, दस का भाग जाना चाहिए, तो जा रहा है क्या दो का, नहीं जाता, मतलब कि दो में जाता है क्या दस का भाग, नहीं जाता है। अब दस को देखो, इस दस में भाग क्या आठ का जाता है क्या, नहीं जाता है, तो ये भी गलत हो गया, अर्थात हमारा बचा है सिर्फ और सिर्फ ये ऑप्शन, तो यही क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो इसको हमने ऑप्शन के माध्यम से भी कर लिया और कॉन्सेप्ट के माध्यम से भी कर लिया है। अब इस क्वेश्चन को देखो, इस क्वेश्चन का क्या निकालना है हमें, HCF निकालना है। क्या निकालना है, HCF निकालना है। तो HCF जब इस क्वेश्चन का निकलेगा तो ऊपर की संख्या का HCF और नीचे की संख्या का LCM, LCM. तो सबसे पहले तो हम कॉन्सेप्ट के माध्यम से समझते हैं। सबसे पहले तो आप देखो कि ऊपर की संख्या का क्या आना चाहिए, HCF. तो दो और चार में कितना अंतर है, दो का, दो का इसमें भी भाग जाता है, इसमें भी जाता है, इसमें भी भाग जाता है, अर्थात हमारा HCF कितना हो गया, दो। अब LCM की बात कर लेते हैं। तो LCM इसको ऑप्शन से नहीं करना है अभी, अभी हम कॉन्सेप्ट से कर रहे हैं, फिर हम किससे करेंगे, ऑप्शन से करेंगे। तो तीन पाँच सात में कोई भी कॉमन नहीं है, तो आप बोलोगे कि जी ना दिख तो नहीं रहा है, तो इसका क्या कर दो आप, इंटू कर दो, जब कॉमन ही नहीं दिख रहा है तो पाँच तिया पंद्रह और पंद्रह सता की एक सौ पाँच, अर्थात आपका आंसर क्या आया, LCM में एक सौ पाँच आया। तो आपको जब कभी भी ऐसे लिखना होगा तो HCF निकालना है तो ऊपर की संख्या का HCF निकलेगा और नीचे की संख्या का LCM निकलेगा। लेकिन जब कभी भी आपको LCM निकालना हो तो LCM तो ऊपर लिखा आएगा और HCF नीचे लिखा आएगा, तो जो निकालना होता है वो कहाँ लगता है, ऊपर लगा लग जाता है। तो HCF पहले कितना बताया हमें, दो, और LCM कितना बताया, एक सौ पाँच, अर्थात दो बटे एक सौ पाँच, यानी कि हमारा ये सेकंड नंबर का ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो ये तो हो जाएगा आपका ऑप्शन के माध्यम, सॉरी कॉन्सेप्ट के माध्यम से। अब ऑप्शन के माध्यम से चलते हैं, तो ऑप्शन के माध्यम से चलने का देखते हैं कि सब में क्या है, एक सौ पाँच, एक सौ पाँच, एक सौ पाँच है, तो नीचे की वैल्यू को हमें देखने की कोई आवश्यकता नहीं है। अब मुझे बताओ कि HCF निकालना है तो उसमें दो में भाग जाना चाहिए उस संख्या का, तो दो में भाग क्या अड़तालीस का जाता है क्या, नहीं। दो में भाग क्या दो, नहीं गलत, अड़तालीस में नहीं जाना चाहिए दो का भाग, नहीं दो में जाना चाहिए अड़तालीस का। जब अड़तालीस का भाग दोगे दो में जाएगा क्या, दो बटे अड़तालीस जाएगा क्या, नहीं जाएगा, नहीं जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ अड़तालीस में नहीं जा रहा है।
भैया दो में जा रहा है तो यही आंसर राइट लगा दो आप, क्योंकि सबसे छोटी संख्या यही थी ना, और दो में जा रहा है दो का तो राइट आंसर। इसमें भी देख लो एक बार राइट आंसर, और इसमें भी देख लो राइट आंसर, ठीक है ना। तो इसका भाग इसमें भी चला गया, इसका भाग इसमें भी चला गया, इसका भाग इसमें भी चला गया, तो इसलिए ये ऑप्शन सेकंड वाला राइट हो जाता है।
एक कुत्ता वो भी चला जा।
तो इस क्वेश्चन को देखते हैं, इसका क्या निकालना है, HCF निकालना है। अर्थात हमें लिखना पड़ेगा, किस फॉर्म में लिखना पड़ेगा HCF निकालने के लिए, HCF बटे में LCM. अब यहाँ निकालना है LCM, तो इसको लिखना पड़ेगा LCM बटे में HCF. इस फॉर्म में आपका आंसर आने वाला है। तो ऊपर की वैल्यू को हमें क्या निकालना है, HCF निकालना है। तो आप देखो सबसे कम अंतर देखो, तो इसमें देख ही रहा है भैया तीन और दो में अंतर एक का है, तो HCF क्या आ गया आपका, एक आ गया बटे में। अब यहाँ पर देखो चौदह में सात का भाग जा रहा है, तो सात को नहीं लेंगे हम, बचे क्या पाँच और चौदह बचे, इन दोनों में कोई कॉमन नहीं है, तो इंटू कर दो चौदह पंजे सत्तर, तो LCM कितना आ गया सत्तर, तो एक बटे कितना आ गया सत्तर आ गया। अब यहाँ पर LCM निकालना है तो LCM बटे में HCF लेना है, क्या लेना है, LCM बटे में HCF, LCM बटे में HCF लेना है। तो देखो ऊपर का क्या निकालना है LCM, और नीचे का क्या निकालना है HCF. तो आप मुझे बताओ यहाँ पर नौ है और यहाँ पर चौदह है, तो आप देखो इन दोनों में कॉमन तो कोई है ही नहीं, तो जब कॉमन ही नहीं होगा तो उसका HCF कितना आएगा, एक आएगा। कितना आएगा, एक आएगा। अब LCM निकाल देना है, तो आप मुझे बताओ कि दो और तीन और सात में कोई कॉमन दिख रहा है क्या, तो नहीं दिख रहा है, तो नहीं दिख रहा है तो इनका सबका इंटू कर दो, सात तिया इक्कीस और इक्कीस दूने बयालीस, तो बयालीस बटे में एक आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। और बटे में एक लगाओ या मत लगाओ वो आपकी इच्छा है, लेकिन बयालीस बटे में एक अर्थात बयालीस आंसर भी आपके हो जाएंगे, और एक बटे सत्तर इसके आंसर हो जाएंगे।